हेलो दोस्तों, welcome to STUDYUNIVERSE Madhya Pradesh daily current affair में आपका स्वागत है। आज है 31 मार्च 2019 और यह हमारी 115वीं क्लास है। 12 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके लिए लेकर आए हैं जो आपके एग्जाम और आपके नॉलेज की दृष्टि से बहुत इंपॉर्टेंट हैं। इन क्वेश्चंस को आप नोट कर लें क्योंकि ये आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। साथ ही क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट भी हम आपको बताते हैं, तो वो भी आपको याद रखने हैं। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट, हाल ही में नेशनल इलेक्ट्रिक कोर्ट चैंपियनशिप का समापन कहाँ हुआ है? तो इसका सही ऑप्शन है राजीव गांधी विवि। हाल ही में राजीव गांधी विवि में नेशनल इलेक्ट्रिक कोर्ट चैंपियनशिप का समापन हुआ है। 4 दिन से चल रही यह चैंपियनशिप हाल ही में समाप्त हुई है। इस चैंपियनशिप में देश भर से 30 टीमों ने हिस्सा लिया है। इस चैंपियनशिप का ओवरऑल विजेता हॉक्स यानी Yashwant Rao Chavan college of engineering Maharashtra रही है। दोस्तों अब बात आई है राजीव गांधी विवि की, तो आपको इसके बारे में बता दें, इसे हम शॉर्ट फॉर्म में आरजीपीवी के नाम से जानते हैं। इसकी स्थापना उन्नीस सौ अंठानवे में यानी 98 में भोपाल में की गई थी। वाइस चांसलर हैं सुनील कुमार गुप्ता और इसका मोटो है प्रजानात्म ब्रह्म। तो इतना आपको आरजीपीवी के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में कब वर्ल्ड पियानो दिवस मनाया गया है? तो इसका सही ऑप्शन है 29 मार्च। हाल ही में 29 मार्च को वर्ल्ड पियानो डे मनाया गया है। आपको बता दें पहली बार पियानो डे 2015 में मनाया गया था। ये एक महान वाद्य यंत्र होता है और इसी पर यह दिवस मनाया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किस जिले में बालक अंडर 15 बैडमिंटन प्रतियोगिता शुरू हुई है? तो इसका सही ऑप्शन है भोपाल। हाल ही में भोपाल में बालक अंडर 15 बैडमिंटन प्रतियोगिता शुरू हुई है। दोस्तों अब बात आई है भोपाल की, तो कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट आपको भोपाल के बारे में बता दें। भोपाल को झीलों का शहर कहा जाता है। Madhya Pradesh का सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व भोपाल में ही स्थित है। ताजुल मस्जिद भोपाल की सबसे बड़ी मस्जिद है। राष्ट्रीय विधि अकादमी उन्नीस सौ चौरानवे में भोपाल में स्थापित की गई थी। विश्व का सबसे बड़ा सौर ऊर्जा संयंत्र भोपाल में ही स्थित है। प्रदेश का पहला एनर्जी पार्क भोपाल में बनाया गया है। एक और इम्पोर्टेंट फैक्ट आपको बता दें, 2 और 3 दिसंबर उन्नीस सौ चौरासी को मिथाइल आइसोसाइनेट गैस का रिसाव हुआ था, जिसके कारण भोपाल में हजारों मौतें हो गई थी। तो इतना आपको भोपाल के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में Madhya Pradesh पुलिस ने कौन सा दीक्षांत समारोह मनाया है? तो इसका सही ऑप्शन है उनतालीसवां। हाल ही में Madhyapradesh पुलिस ने उनतालीसवां दीक्षांत समारोह मनाया है। दीक्षांत समारोह में परेड का भी आयोजन किया गया। परेड के बाद जिन्होंने एक साल की ट्रेनिंग खत्म कर ली है उन्हें पुलिस बल में शामिल किया जाएगा। दोस्तों आपको बता दें Madhyapradesh पुलिस के डीजीपी हैं वी के सिंह। तो इतना आपको Madhyapradesh पुलिस के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, Madhya Pradesh के किस शहर में प्रोटेक्शन सर्वे 2018 कराया गया था, जिसकी हाल ही में रिपोर्ट आई है? तो इसका सही ऑप्शन है इंदौर। हाल ही में इंदौर में प्रोटेक्शन सर्वे 2018 कराया गया था, जिसकी हाल ही में रिपोर्ट आई है। इस रिपोर्ट के अनुसार इंदौर के नवासी प्रतिशत लोग स्ट्रेस में जीवन यापन कर रहे हैं। इंदौर में 63 परसेंट यानी तिरसठ परिवार ऐसे हैं, तिरसठ परसेंट परिवार ऐसे हैं जिनमें कमाने वालों की संख्या सिर्फ एक है। आपको बता दें, यह सर्वे इंदौर के अलावा भारत के अन्य शहर जैसे गुवाहाटी, लखनऊ, चंडीगढ़ आदि में भी कराया गया था। दोस्तों, अब बात आई है इंदौर की, तो कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट आपको इंदौर के बारे में बता दें। मिनी मुंबई के नाम से इंदौर को जाना जाता है। होलकर राज्य की राजधानी प्रदेश का एकमात्र स्थान है जहां आईआईटी, आईआईएम दोनों उपस्थित हैं। देवी अहिल्याबाई विश्वविद्यालय प्रदेश की सबसे बड़ी विश्वविद्यालय इंदौर में ही स्थित है। राला मंडल अभ्यारण्य इंदौर में ही स्थित है। एक और इम्पोर्टेंट फैक्ट बता दें, मांगलिया राज्य का पहला ड्राईपोर्ट इंदौर में स्थित है। अब आपको इंदौर के बारे में इतना याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किसने एशिया कप तीरंदाजी में गोल्ड मेडल जीता है? तो इसका सही ऑप्शन है मुस्कान किरार। हाल ही में मुस्कान किरार ने एशिया कप तीरंदाजी में गोल्ड मेडल जीता है। आपको बता दें, ये Madhya Pradesh तीरंदाजी अकेडमी जबलपुर की खिलाड़ी हैं। एशिया कप में इन्होंने स्टैंड वन कंपाउंड व्यक्तिगत इवेंट में गोल्ड मेडल जीता है। इसके अलावा इन्होंने टीम में संचिता तिवारी और प्रिया गुर्जर के साथ मिलकर रजत पदक भी जीता है। तो आपको इतना मुस्कान किरार के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में कौन Madhya Pradesh हाईकोर्ट रजिस्ट्रार के जनरल नियुक्त किए गए हैं? तो इसका सही ऑप्शन है राजेंद्र कुमार वाणी। हाल ही में राजेंद्र कुमार वाणी को Madhya Pradesh हाईकोर्ट रजिस्ट्रार का जनरल नियुक्त किया गया है। आपको बता दें, Madhya Pradesh हाईकोर्ट की मुख्य न्यायाधीश हैं एस के सेठ और इन्हीं की परमिशन के बाद राजेंद्र कुमार को इस पद के लिए चुना गया है। दोस्तों, अब बात आई है Madhya Pradesh हाईकोर्ट की, तो आपको इसके बारे में बता दें, Madhya Pradesh हाईकोर्ट की स्थापना 1956 में जबलपुर में की गई थी। इसके खंडपीठ इंदौर और ग्वालियर में स्थित हैं। आपको बता दें, इसका खंडपीठ भोपाल में प्रस्तावित है। मुख्य जो न्यायाधीश हैं वह हैं एस के सेठ यानी संजय कुमार सेठ। तो इतना आपको Madhya Pradesh हाईकोर्ट के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किसे बोडले मेडल 2019 से नवाजा गया है? तो इसका सही ऑप्शन है अमर्त्य सेन। हाल ही में अमर्त्य सेन को बोडले मेडल 2019 से नवाजा गया है। आपको बता दें, इनका जन्म पश्चिम बंगाल में हुआ था।
इन्हें अर्थशास्त्र में नोबेल दिया गया है। आपको बता दें, इन्हें 1999 में भारत रत्न से भी सम्मानित किया गया था। चित्र में आप देख पा रहे होंगे, ये है अमर्त्य सेन और इन्हें हाल ही में बोडले मेडल दिया गया है। अब ये बोडले मेडल कहाँ दिया जाता है इसके बारे में भी बता दें। बोडले मेडल ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी द्वारा दिया जाता है। इस मेडल की स्थापना 1646 में थॉमस बोडले ने की थी और यह अवार्ड हाल ही में अमर्त्य सेन को दिया गया है। तो इतना आपको याद रखना है। Next question, earth hour day कब मनाया गया है? तो इसका सही ऑप्शन है 30 मार्च। हाल ही में 30 मार्च को अर्थ आवर डे मनाया गया है। इस दिवस को स्पेशल इलेक्ट्रिसिटी के लिए मनाया जाता है। इस दिन लोग अचानक, अ, अनावश्यक बिजली को बंद करके रखते हैं और विश्व भर में साढ़े आठ से साढ़े नौ बजे के बीच बिजली बंद रखी जाएगी। आपको बता दें, अर्थ ओवर डे की शुरुआत 2007 में world world wild fund for nature द्वारा की गई थी। तो इतना आपको अर्थ ओवर डे के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किस राज्य ने 30 मार्च को अपना स्थापना दिवस मनाया है? तो इसका सही ऑप्शन है राजस्थान। हाल ही में राजस्थान ने 30 मार्च को अपना स्थापना दिवस मनाया है। दोस्तों अब बात आई है राजस्थान की, तो कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट आपको इसके बारे में बता दें। राजस्थान क्षेत्रफल की दृष्टि से देश में सबसे बड़ा राज्य है। एकमात्र हिल स्टेशन है राजस्थान में, वह है माउंट आबू। केवलादेव राष्ट्रीय उद्यान, जंतर मंतर जयपुर, चित्तौड़गढ़, कुंभलगढ़, जैसलमेर, रणथंभौर और अंबर यहाँ के किले यूनेस्को द्वारा विश्व धरोहर में तब्दील किए गए हैं। बात आई है राजस्थान की, तो आपको राजस्थान के बारे में बता दें, मैप में ये जगह राजस्थान को दर्शाती है। राजस्थान की स्थापना 30 मार्च उन्नीस सौ उनचास में की गई थी। गवर्नर है कल्याण सिंह, राजस्थान के मुख्यमंत्री हैं अशोक गहलोत और राजस्थान की राजधानी है जयपुर। तो इतना आपको राजस्थान के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किसे प्रवासी भारतीय सम्मान प्रदान किया गया है? तो इसका सही ऑप्शन है डॉक्टर राजेंद्र जोशी। हाल ही में डॉक्टर राजेंद्र जोशी को प्रवासी भारतीय सम्मान से नवाजा गया है। ये स्विट्जरलैंड के एनआरआई हैं, निवासी हैं। इन्हें यह अवार्ड स्विट्जरलैंड में भारतीय एम्बेसडर सी वी जॉर्ज प्रदान करेंगे। आपको एक और इम्पोर्टेंट फैक्ट बता दें, 2019 में 21 जनवरी को भारतीय प्रवासी दिवस मनाया गया था। तो आपको याद रखना है, हाल ही में प्रवासी भारतीय सम्मान डॉक्टर राजेंद्र जोशी को दिया जाएगा। तो दोस्तों ये था हमारा आज का डेली करंट अफेयर। आप हमारे चैनल STUDYUNIVERSE को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियोस को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। कल हम आपके साथ फिर MADHYAPRADESH और वर्ल्ड के इंटरेस्टिंग फैक्ट को लेकर हाजिर होंगे। तब तक के लिए नमस्कार, हैव अ नाइस डे।